नमस्कार दोस्तों, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बीते शुक्रवार यानी कि 1 जुलाई को box office पर रिलीज हुई दो बड़ी फिल्मों की। जी हां, आपको बता दें कि बीते शुक्रवार को इस बार यानी कि 1 जुलाई को box office पर दो ऐसी फिल्में रिलीज हुई हैं जिसको लेकर फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इसमें पहली फिल्म है आर माधवन की film rocketry the Nambi effect, तो वहीं दूसरी फिल्म है आदित्य रॉय कपूर की Raksha Kavach Om. फिल्म दोनों ही बड़े पर्दे पर रिलीज हो चुकी हैं। फिल्म को फैंस बहुत पसंद कर रहे हैं। अब इसी बीच हम आपको बताने वाले हैं कि दोनों फिल्मों में क्या कुछ खास है और आखिरकार किस फिल्म ने कितनी कमाई की। तो आपको बता दें कि box office पर जो ये दो फिल्में रिलीज हुई हैं, पहली फिल्म are Madhavan की है rocketry the Nambi effect और दूसरी है आदित्य रॉय कपूर की Raksha Kavach Om. दोनों ही फिल्में box office पर रिलीज हो चुकी हैं। हालांकि फिल्म की अगर बात करें तो दोनों ही फिल्में एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। एक फिल्म साइंस फिक्शन है तो दूसरी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है। आर माधवन की ये जो फिल्म, ये बायोपिक है, ये बायोपिक है इंडिया के एक एयर स्पेस इंजीनियर और साइंटिस्ट नंबी नारायण की। जी हाँ, आपको बता दें कि ये जो पूरी फिल्म है ये एक नंबी नारायण की जिंदगी पर आधारित है जिस पर जासूसी का आरोप लगाया जाता है। आपको बता दें इस फिल्म का डायरेक्शन भी आर माधवन ने किया है। इस फिल्म में शाहरुख खान भी एक अहम किरदार निभाते हुए नजर आए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें Raksha Kavach Om की, तो आपको बता दें कि ये जो फिल्म है इसमें ओम the battle, इस फिल्म में आदित्य रॉय कपूर, आशुतोष राणा, जैकी श्रॉफ और संजना सांघी लीड रोल में नजर आ रहे हैं। फिल्म में आशिकी स्टार यानी कि आदित्य रॉय कपूर एक कमांडो के रूप में नजर आ रहे हैं जो देश की रक्षा कर रहे हैं। अगर बात करें फिल्म के डायरेक्शन की तो इस फिल्म का डायरेक्शन किया है कपिल शर्मा ने। जी हाँ, आपको बता दें कि दोनों ही फिल्में रिलीज हो चुकी हैं और फिल्म को बहुत ज्यादा पसंद भी किया जा रहा है। लेकिन अगर बात करें कि फैंस को दोनों में से कौन सी फिल्म ज्यादा पसंद आई है तो इसमें कहीं ना कहीं आर माधवन की film rocketry the Nambi effect यहाँ पर पलड़ा उसका भारी नजर आ रहा है। जी हाँ, जिस तरह से आर माधवन की इसमें एक्टिंग है और ये फिल्म इंडिया के one of the most scientist की पर आधारित है, तो फैंस साइंस फिक्शन को बहुत ज्यादा पसंद कर रही है। वहीं अगर बात करें आदित्य रॉय कपूर की, तो फिल्म वो भी बहुत ज्यादा अच्छी है, लेकिन कहीं ना कहीं आज के box office अगर कलेक्शन की बात करें तो आर माधवन की फिल्म यहाँ पर बढ़त बनाती हुई नजर आ रही है। हालांकि अभी पूरा वीकेंड बाकी है, क्या कुछ होगा ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अगर बात करें पहले दिन की कमाई की, तो इसमें कहीं ना कहीं आर माधवन की film rocketry the Nambi effect ने आदित्य रॉय कपूर की फिल्म Raksha Kavach Om को मात दे दी है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। बाकी ऐसी तमाम अपडेट्स जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life। नमस्कार।